गुद मॉर्णिंग, क्लास नाइट, सब्जेक्ट बैथमेटिक्स, टॉपिक पॉलिटोमिक्स, तो हमाई एक साइज है 2.3, तो से पहले आम थ्यूरम की एक स्टेट्मेंट है, स्टेट, रिमाइंडर, थ्यूरम, स्टेट्मेंट देने हैं आपने, लड़े, पुछ स्टेट्म, स्टेट्विक्स, आइक वीही, पॉलिनोमिन में आपक्स, पॉलिनोमिन, अच्छेमी पॉलिनल में धेलवन के角्ट से, बिल्युनियूद उद्यूरम एक से, आई। tree değer, पॉलिनोमेंट रियूरम गाइं थ्यूरम, ठीजू पी एक्स वी अपॉलिगांगिल पी एक्स हमारे पास एक कोई पॉलिगोंगिल है जिसकी डिग्री या तो वान है या बाद से बड़ी एंड लेट एवी एहनी रियल नंबर और हमारे पास एक रियल नंबर है एक मुण आर में गहित इंड़ी तुाबी एक्स वार लिडिनूर प्रम्योंग मैंद एक्समारे भांद है क्समारे नंबर है एक्समारे आक्समारे मैं भांद है statement है, state, reminder, theorem, state, reminder, theorem, statement, let Px, we are polynomial, हमारी पास है, polynomial Px, degree greater than R equals to 1, let A be any real number, A हमारी पास है, real number है, then on dividing Px by R linear polynomial, x minus A, पर जो हमारी पास polynomial है, Px, उसको हम divide कर रहे हैं, इसके साथ, इस polynomial के साथ, x minus A के साथ, तो जो हमारा reminder आएगा, वो क्या आएगा, P A है, तो यह theorem 3, उसकी statement ही है, तो उसके पाद आप portion प्यार जाएगे, exercise 2.3, first portion, 5.3 divider वन x3 plus 3x2 plus 3x plus 1 is divided by पृस्वार सब्सक्राइब था।-धूरिए फ़яжके जोडिए पॉर्सपर्ट, एक्सोर्गुष्वार्ट एक्स Payिए एक्सृडची कहने लिए। 5 Plus 2X तो यह हमें दिए हुए है हमें रिमाईडर हुआने है जब इस पॉलिनमिन को हम डिवाइट करेंगी किसके यूं kinetic लिए होगा सो मैं इसका डिवाइडर बता ले कि खानिए जब X Plus 1 से इसको डिवाइट करेंगे तो हमाई पस रिमाईडर क्या रहे है या तो आप डिर्क डिवाइड कर सकते हो या फिर यह आप लिगा सकते हो state reminder tunum मतलब हमाइपास polynomial है PX उसको divide करें X-A के सब और हमाइडर के आएगा PA तो उसी को करते हम solution first part के लिए here PX PX के है हमारा XQ plus 3X here plus 3X plus 1 उसके बाद first part में यह दिया है and इसका हम 0 निकाल करते हैं 0 of X plus 1 is minus 1 0 मतलब इस पारिम ना हुए है मतलब X की ऐसी value जिसे यह क्या बज़ा है 0 मतलब हमाइपास है X plus 1 अगर हम X की देगा हम minus 1 रखे तो यह क्या बज़ाता है 0 तो इसका मतलब minus 1 इसका क्या है 0 अब हमें reminder लिकालना है therefore reminder is equals to P minus 1 यह जो P P P यह आग्या लिए मतलब minus 1 इसकी value जैसे बिलेगी इसको देखने है यहां भी X होगा X की देगा minus 1 minus 1 का cube plus 3 into minus 1 का square plus 3 into minus 1 plus 1 minus 1 का cube minus 1 को आपने 3 बान मंटिप्लाई करना है minus 1 into minus 1 into minus 1 तो minus minus plus फिर द्वार क्या जाएगा minus तो minus 1 का square क्या होता है 1 इनको multiply कर दिया फिर यह 1 और यह 1 cancel तो यह जाएगा 3 minus 3 तो यह भी cancel तो हमारा reminder क्या लिए 0 एक बाद द्वारा देखते है यह हमारे पास polynomial है तो हमने इको divide करना है पहले किसे divide करना है x plus 1 के सब तो px क्या आएगा यह आएगा तो इस polynomial का हमें कहा लिए जीरो x plus 1 है तो इसका 0 क्या जाएगा minus 1 q जब x की value आप minus 1 डालोंगे तो यह क्या जाएगा 0 तो therefore reminder क्या जाएगा हमारा p और minus 1 यह जो theorem की pa तो x की जाएगा minus 1 यहाँ भी x की जाएगा minus 1 यहाँ भी minus 1 फिर इनको solve किया तो हमारा answer क्या गया 0 इसका मतलब जब हम इस polynomial से इस polynomial को divide करेंगे reminder क्या एगा 0 फिर देखते हैं second part second part here P x P x yi minus x cube plus 3 x square plus 3 x plus 1 and our second part is the right corner x minus 1 by 2 कसर and 0 of x minus 1 by 2 is 1 by 2 क्योंकि जब x की value आप 1 by 2 डालोगे तो यह क्या जाएगा 0 तो therefore तो क्यूब दोनों के 1 का 1 का क्यूब 1 2 का क्यूब 8 3 का वैसे ही 1 का स्केर 1 2 का स्केर 4 3 by 2 plus 1 तो इनको solve कर रहें 1 by 8 plus 3 by 4 plus 3 by 2 plus 1 तो इनको solve कर सकते हैं इनको तीनों का LCM ले सकते हैं तो हमारा LCM अजाएगा 8 तो 1 plus 6 plus 12 plus 8 solve करना होता है फिर फ्लस करो 27 upon 8 तो यह हमारा क्या गया है reminder जब हमने इस PX को किसके साब divide किया X minus 1 by 2 के साब तो हमारा reminder क्या गया 27 upon 8 वैसे फिर 3rd quarter 3rd part here PX PX हमारा थास यह बढ़ी दियो XQ plus 3X here plus 3X plus 1 अब हमने यह 3rd part यह बढ़ी यह part and 0 of X is यहाँ पे X की क्या value रखे 0 है तो 0 ही रखो तो therefore reminder equals to P0 जहाँ जहाँ X है X की लेगा 0 0 का Q plus 3 into 0 का स्केर plus 3 into 0 plus 1 0 का क्यूब 1 0 0 का स्केर 0 0 को 3 से multiply करोगे तब भी 0 0 को 3 से multiply किया 0 तो क्या आगे reminder 1 जब हमने PX को किसके साथ divide किया X के साथ तो हमारा reminder क्या आएगा 1 वैसे 4 part है पिर उसके बाद हो 5th part दे जाते हैं 5th part of the muscles here PX PX X3 plus 3X here plus 3X plus 1 over here बाद पूसका and 0 of 5 plus 2X is is 5 plus 2x इसका 0 निकाल है मतलब 5 plus 2x XT ऐसी value जिससे यह polynomial हमारे के बन जाए 0 तो X की value आप निकाल सकते हो यहां से तो यह हमारा क्या जाएगा 0 इसका 0 के आगया minus 5 by 2 तो यह देफोर reminder equals to P की X की value आप निकाल सकते है minus 5 by 2 जहां जहां X निकाल है Q plus 3 into minus 5 by 2 cos के र plus 3 into minus 5 by 2 plus 1 तो इको हम solve कर जाएगे minus का cube minus होता है 3 का cube 125 2 का cube 8 plus 3 3 इसका गया 25 अपान 4 minus का सके रजाएगा plus plus minus minus 15 by 2 plus 1 फिर इनको थोड़ा simplify करेंगे इनको थोड़ाएगे दे ले लेगे अजरेगा 8 तो minus 155 plus 150 minus 60 plus 8 तो इनको short करेंगे ये minus का है ये भी minus का minus minus plus सरी minus का है रहेगा 5 8 और 1 plus k plus हो जाएगा 158 upon 8 तो इनको हम minus कर सकते हैं 185 में से 158 को minus करो 15 7 7 और 2 तो जाएगा minus 27 upon 8 जब हम इस px को इसका साथ डिवाइड करेंगे तो हमारा denominator क्या जाएगा minus 27 upon 8 यह हम कैसे कर रहे थे हम यह हमने reminder theorem लगा रहे थे इसके साथ डिवाइड करना है इस polynomial के साथ पहले इस polynomial का 0 निकाल लो रख में मतलब x की ऐसी value जिससे यह polynomial क्या बन जाए 0 तो वो बने value अमने यहाँ x की जगा लगा दिए उठ करनी है तो फिर simplify किया तो हमारा जो आएगा वो क्या जाएगा रिवाइड रहा फिर देखें जाएगा जाएगा को आएगा जाएगा वादा रिवाई़ वादा रिवाईब वादा x की minus x की plus 6 minus e is divided by x minus e हम एक डिवाइदर निकाला है जब हम इस पॉलिडाओमें को इस पॉलिडाओमें से क्या देंगे divide solution here px ये px आगया मतद xq minus ax here plus 6x minus e तो इसको इसके साद डिवाइद करना है तो इससे इसका 0 निकाल लेते है and 0 of x minus a is a मतलब x की ऐसी value जिससे ये क्या बन जाए 0 therefore reminder reminder p a तो हमारा reminder के बन जाएगा p a ये की वेल्ट इसकी वेल्ट इसकी वेल्ट a यहाँ यहाँ गैडिल जा लिए x की जाएगा a लिगा लिए a का cube minus a cube यहाँ power 2 है तो यहाँ power 1 है यहाँ power add हो जाती है plus 6a minus a cancel a cube था a cube था plus or minus cancel 6a में से a के रिकाल होगे 5a तो यह हमारा आगया reminder जब हमने cat यह p x को divide किया x minus e के सब वैसे है हमारा आगया next question है question number 3rd question number 3rd check whether 7 plus 3x is a factor of 3x cube plus 7x यहाँ question number 3rd हमें चेक करने है 7 plus 3x इसका फेक्टर है कि ने फेक्टर कब होगा जब reminder के आएगा 0 जैसे आप इसे पिछले लेक्टर में भी किया था जैसे 10 है 10 को आप अगर 2 से डिवाइड करो 2 फाल तो 10 reminder के आजाता है 0 अगर आप 3 से डिवाइड करते हूं 10 गो तो reminder क्या आता है 1 इसका मतलब यह जो 2 है यह factor है इसका 10 का वो जी जो 3 है यह factor नहीं है क्योंकि reminder क्या आता है 1 reminder अगर 0 आ जाए तो वो उसका क्या होता है factor तो वही हमें check करना है कि यह इसका factor है कि नहीं अगर हमारा divider 0 आ जाता है तो यह इसका क्या होगा factor solution here px px यह नहीं है px कौन सा है यह बादा हमें इसको check करना है यह इसका factor है कि नहीं मतलब इससे divide करना 3x3 plus 7x and जिससे हम divide करते हैं उसका क्या निकालेंगे 0 and 0 of 7 plus 3x is x की ऐसी वैश्यू जिससे यह वादा polynomial के बज़ जाए 0 अगर direct नहीं आता है तो रफ में आप कर सकते हो 7 plus 3x equals to 0 यहां से हमें x की value निकालने होगे 3x is equals to minus 7 x is equals to minus 7 by 2 तो इस पालिनामिका 0 क्या होगा minus 7 by 2 तो इस रिप्लाइज और reminder हम check करें ते है reminder क्या आ रहा है reminder is p minus 7 by 2 x की value x की जगा लिगाना है minus 7 by 2 लिगा सकते हैं तो 3 into minus 7 by 2 का cube plus 7 into minus 7 by 2 तो simplify कर लेगे minus का cube minus 7 का cube 3, 43, 3, 2 का cube 8 7 और 7 को multiply कर लिया 49 फिद वारा 3 से multiply कर लो 12 9 12 बन कैरी upon 8 और दस, minus, minus 8 बिदी, sorry दिदा जाएगा 3 7 by 3 तो बारा देखिए लेग्मेंट इसका 0 आगया minus 7 by 3 तो p minus 7 by 3 तो यह आगया 3 का cube 27 तो यह 3 का 3 देखिए फिर और थोड़ा सा था यह आगया 27 यहाँ पर आगया 3 तो इनका जब हम LCM ले ले लेखिए LCM आजाएगा हमारा 27 minus 1029 minus तो इसको 9 से करना पड़ेगा 441 तो इनको हम simplify कर देएगे minus minus plus हो जाएगा 10 0 1 carry 6 और 1 7 upon 27 इनका आप इसको simplify भी कर सकते हूं तो इतना भी रहने दोगे तो भी 3 is not equals to 0 मतला हमारा reminder 0 नहीं आया तो therefore अगर reminder 0 नहीं आता है तो उसका factor नहीं होता है तो therefore 7 plus 3x is not a factor of 3x cube plus 7x 7 plus 3x इसका factor नहीं है एक बदबाला देखे है जैसे मतला 10 है 10 को अगर 2 से divided करो reminder कहाँ दा है 0 3 से अग 5 so reminder क्या दा है 1 2 कहाँ इसका factor और 3 इसका factor नहीं है वैसे हमें इसका factor है कि नहीं अगर reminder 0 आता है तो इसका factor होगा नहीं तो तो हमें polynomial ले लिया PX लिए आगे, इससे तो हमें divide करना है, तो इसका हमें 0 निकाल देगा, तो PX लिए आगे, 0 of 7 plus 3X is, इसका 0 निकाल देगा, मतलब ऐसी X की value जिससे ये polynomial क्या बन जाए? 0, तो X की value ऐसी क्या होगी? minus 7 by 3, तो ये आगे, 0 इसका, तो reminder आगे, P minus 7 by 3, तो X की लिएगा, minus 7 by 3 लिगाना है, तो इसको simplify किया, reminder हमारा 0 नहीं आया, अगर reminder 0 नहीं आता है, तो उसका factor नहीं होगा, इसका मतलब, 7 plus 3X is not a factor of 3XQ plus 7X, ये इसका factor नहीं है, फिर उसके बाद हम next exercise देखे हैं, 2.4, जैसे हमने की reminder चीड़ों वैसे हमारे पार सेको theorem है, state factor theorem, जैसे बाद हम reminder रिकार सेफी याँ याँ आप factor के बारे में बताएंगे, थोड़ी थोड़ी statement, let PX be a polynomial of degree greater than or equals to 1, हमारे पास PX is polynomial है, जिसकी degree बहुत से बड़ी है या बहुत के, equal है, and let, a, b, any real number, a हमार पास कोई real number है, then x minus a is a factor of PX, if and only if, P a is equals to 0, जैसे अब दें पीशे पहले किया, P a क्या होता है, reminder, तो यह अगर reminder 0 आ जाता है, तो उसका क्या होगा, factor, x minus a, PX का क्या होगा, factor, I'll double up if and only if, if and only if, मता, x minus a, PX का factor तब होगा, जब P a की value क्या है, 0, P a, अभी पिश्ली थूरबे हमने क्या होता है, reminder, अगर हमारा reminder 0 आता है, तो x minus a, PX का क्या होता है, factor, तो इस पे कुछ question देखते हैं, that mind, question number first, that mind, which of the following polynomial, which of the following polynomial, polynomials has x plus 1 as a factor, इस पे बिश्च पुछ पादा, अभी पादा, अभी पादा, x cubed plus x squared plus x plus 1 और भी तीचर पाद है, हमारे पास ये polynomial दिया हुए है, हमें बताना है, कि x plus 1 उसका factor है कि नहीं, मतब PX हमारे पास ये वाला given है, तो हमें ये बताना है, ये इसका factor है कि नहीं, सब्सक्राइब कि ये बताना है, ये बताना है, this implies P of minus 1, ये चेक करेंगे, अब 0 आदा है कि नहीं, is equals to minus 1 का Q, plus minus 1 का square, plus minus 1 और plus 1, minus 1 का Q, minus 1 को 3 बार multiply करदा, तो आपके पास minus 1 आजाएगा, दो बार करोंगे तो plus, plus minus, minus, ये 1 कैंसल, ये 1 कैंसल, रिवाइडर के आगा, 0, अगर रिवाइडर 0 आता है, तो X minus A इसका क्या होता है, factor, therefore, X plus 1 is a factor of P, X plus 1 इसका क्या होगा, factor, वाज़े मातमा सही पाट है, हमाद, वाज़े, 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 PX, here, PX, solution, X to the power of 4, plus, X to the power of 4, plus X square, plus X, plus 1, ये, वाज़े, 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 x plus 1 is a factor, 59, यह polynomial आ गया and 0 of x plus 1 is minus 1 यह बताना है हमने फेक्र हाइट के नहीं तो this implies p minus 1 की value check करेंगे minus 1 की power 4 plus minus 1 की power 3 minus 1 की power 2 plus minus 1 plus 1 power even number है minus की power even number होगी तो plus आ जाता है तो odd होगी तो minus even है तो plus plus minus minus फिल प्लस यह 1 कैंसल यह 1 कैंसल तो क्या गया हमाला p of minus 1 क्या गया 1 यह क्या आना चाहिए था 0 0 नहीं आया this implies p of minus 1 is not equals to 0 therefore x plus 1 is not a factor of px x plus 1 is px का factor नहीं है क्यों नहीं है क्योंकि जो हमने reminder निकाला वो 0 नहीं आया अगर यह 0 आ जाता तो यह इसको क्या हो जाना था factor वैसे देखिए एक पार और 4 पार देखिए here px px हमें दिया हुए है x की पार 3 minus x के और minus 2 plus root 2 x plus root 2 अब हमें चेक करना है x plus 1 इसका factor है की नहीं है तो इसको 0 निकाल लेंगे and 0 of x plus 1 is minus 1 तो this applies p of minus 1 minus 1 का cube minus 1 का square 2 plus root 2 x की जगा गया minus 1 plus root 2 जहांके भी x दिखता है x की जगा आपने क्या लिगने है minus 1 minus 1 का cube minus 1 का square यह वैसे रहा यह multiply करें यह minus 1 bracket plus root 2 minus 1 को 3 बार multiply करोगे minus 1 2 बार multiply करोगे तो plus 1 यह minus 1 minus plus bracket open करेंगे minus 1 minus 1 plus 2 plus root 2 plus root 2 plus root 2 minus 1 minus 1 क्या हो जाएगा minus 2 तो यह cancel 2 और minus 2 cancel root 2 root 2 root 4 नहीं बन जाता है यह root 2 है यह भी root 2 है मतलत कितनी बार है 2 बार 2 root 2 तो हमारा यह भी 0 नहीं आया तो this applies p of minus 1 is not equal to 0 therefore x plus 1 is not a factor of px x plus 1 is px का factor नहीं है एक बार देखते है यह हमें यह हुआ था polynomial हमें चेक करना था x plus 1 इसका factor है कि नहीं तो हमने इसका 0 निकाल लिया x plus 1 का 0 क्या आएगा minus 1 मतला x की ऐसी value जिससे यह वालब polynomial के बन जा है 0 तो p of minus 1 यह चेक किया तो इसकी value आई 2 root 2 not equal to 0 इसका मतलब x plus 1 is not a factor of px तो बैसे हमने 2 theorem की आज एक हमने reminder theorem एक हमने factor theorem statement थोड़ी-थोडी same है reminder theorem में क्या था p a क्या आ जाता था हमारा reminder factor theorem में है मतलब x minus a इसको factor तब होगा जब क्या होगा p a किसके प्रावगा आ जाएगा 0 वह हमने यह चेक किया अभी ठीक है okay students thank you प्राव था जए झाल कि यह अए अए जए प्रावगा झाल झाल